माता पिता में हमेशा अपने बच्चों के प्रति स्वामित्व का, ओनरशिप का भाव होगा। वो बहुत बुरा लगता है, पर वो होगा, वो होता ही है। क्यों होता है? उन्होंने तुम्हें एक नन्हे से बच्चे से और इतना बड़ा इंसान बनाया, हमेशा तुम्हारी रक्षा करी, तुम्हारा पालन पोषण किया, तुम्हें बचा के रखा इस दुनिया से। तो तुम क्या चाहते हो एक दिन में वो वो भाव को खत्म कर दे? जो भाव सालों से उनके मन में ठहरा हुआ है, जिसके सहारे से उन्होंने तुम्हारा पालन पोषण किया, वो एक दिन में खत्म नहीं होगा। चाहे वो गलत हो, चाहे वो सही हो, वो हमेशा रहेगा। पर माता पिता को यह समझने की ज़रूरत है कि जो ये स्वामित्व का, ओनरशिप का भाव है ना, ये मैं के भाव से पैदा होता है, ये अहंकार के भाव से पैदा होता है। मैंने इसको पैदा किया, मैंने इसको पढ़ाया लिखा, मैंने इसको बड़ा किया, मैं शामिल है ना सब चीजों में। तो अब उनको इस बात का एहसास करना पड़ेगा कि जो मैं होता है वो सब में होता है, वो मुझमें है तो मेरे बच्चे में भी है। वो भी अपने मैं को, अपनी आइडेंटिटी को प्रबल करना चाहेगा, मुझसे खुद को अलग देखेगा, उसके अलग विचार होंगे, अलग भाव होंगे, वो मुझसे भिन्न होगा, उसकी सोच मुझसे अलग होगी। तो मैं उसके मैं को त्याग नहीं सकता क्योंकि मैं अपने मैं को भी नहीं त्याग पा रहा। मैं उससे कैसे उम्मीद रख लूँ कि वो मैं त्याग के सब कुछ मेरे हिसाब से कर ले। तो हर माता पिता को एहसास करना चाहिए कि जितना मैं एक अलग इंसान हूँ, एक आइडेंटिटी हूँ, उतना ही मेरा बच्चा भी है। मैंने उसे कितना ही पाला पोसा हो, बड़ा किया हो, उसके लिए कुछ किया हो, पर उसके विचार, उसकी सोच, उसका मैं हमेशा अलग रहेगा, वो प्रबल रहेगा। और उस पर ध्यान देना, उसको मैच्योरली हैंडल करना मेरी समझदारी है। इससे माता पिता को यह समझना चाहिए कि हर इंसान का एक पर्सनल स्पेस होता है, एक बाउंड्री होती है, मेरी भी है, मेरे बच्चे की भी होगी। कई चीजें वो बिल्कुल भी नहीं चाहेगा कि मैं करूँ, कई बार वो बिल्कुल नहीं चाहेगा मैं किसी चीज में इंटरफेयर करूँ। हम माता पिता होने के नाते उनको समझा सकते हैं, एग्जाम्पल्स दे सकते हैं, एडवाइस दे सकते हैं, उनसे समय मांग सकते हैं, पर उनको ब्लैकमेल नहीं कर सकते, जबरदस्ती रोक नहीं सकते, पकड़ नहीं सकते, बाँध नहीं सकते। यहाँ मैं क्रिमिनल एक्टिविटीज या बहुत गलत चीजों की बात नहीं कर रहा कि उसकी जान खतरे में आ जाए, उनको अलग हटा के नॉर्मल फैसलों की बात कर रहा हूँ। तो आपका फर्ज है उसको समझाना, उसको जगाना, उससे समय लेना ताकि वो अपने आप को समझ पाए, उतना करो, उससे ज्यादा कुछ नहीं करना। और आपके माता पिता आपसे समय मांग रहे हैं आपके फैसले के लिए, आपको समझा रहे हैं, कन्विंस कर रहे हैं, चाहे खिलाफ कन्विंस कर रहे हो, तो चिढ़ो मत, सुनो, समझो और समझाओ, अपने फैसले को और मजबूत बनाओ, या एहसास करो कि मैं गलत हूँ। दोस्तों, हम लोग इंसान हैं, हमारे माता पिता पंछियों की तरह नहीं बन सकते कि बच्चा पैदा किया, थोड़ा सा बड़ा किया और धक्का दे दिया, फिर भूल गए, फिर दोबारा बच्चा पैदा किया। हम लोग मैकेनिकल जीव नहीं हैं। आपके बड़े होते ही वो आपकी तरफ से नजरें नहीं हटा सकते, उनका ध्यान हमेशा आप में रहेगा, आपकी बेहतरी में रहेगा, आपकी खुशी में रहेगा। तो इंटरफेरेंस रहेगी। ज्यादातर बच्चे इंटरफेरेंस से चिढ़ते हैं कि पेरेंट्स इंटरफेयर क्यों कर रहे हैं, मेरा अपना जीवन है। तो पेरेंट्स का, माता पिता का इंटरफेयर करना, बीच में बोलना स्वाभाविक है। यही तो आपको उनसे जोड़े रख रहा है, ये प्रेम का भाव है, उनकी चिंता है आपके प्रति, इससे चिढ़ो मत।
जिस दिन कोई चिंता करने वाला नहीं होगा ना, उस दिन अकेले पड़ जाओगे। उस दिन इच्छा होगी कोई तो मेरी परवाह करे, कोई तो चिंता करे, तो आज ही कर लो ना वो चिंता। मैं तो अपने देश के इस कल्चर का, इस व्यवहार का बहुत सम्मान करता हूँ कि बड़ा होते ही माता पिता बच्चों को नहीं त्याग देते, वरना बाहर देशों में जाकर देखो, बच्चे अपने माता पिता से मिलने के लिए अपॉइंटमेंट ले रहे हैं। एक उम्र का होते ही माँ बाप बच्चों से किराया लेना शुरू कर देते हैं, धक्के मार के बाहर निकाल देते हैं, निकल देख अब अपना, मुझे अपना जीवन जीना। हमारे यहाँ ऐसा नहीं होता। माता पिता हमेशा बच्चों के प्रति जिम्मेदार रहते हैं, उनको संभाल के रखते हैं, उनकी परवाह करते हैं, उनके साथ खड़े रहते हैं, और हम चिढ़ जाते हैं। मुझे इंडिपेंडेंस चाहिए पर सपोर्ट भी चाहिए। तो बच्चों के लिए कह रहा हूँ, जब भी पेरेंट्स से डील करो, व्यवहार करो, बात करो, इंटरैक्शन हो, तो अपने मैं को मजबूत बनाने का प्रयास कम से कम उनसे मत करो। पूरी दुनिया से कर रहे हो, उनसे मत करो, क्योंकि उनकी वजह से ही आपके मैं को बल मिला, आपका मैं बन पाया। हाँ, मैं की रक्षा जरूर करनी है। अगर वो आपके मैं को कुचलना ही चाहे, आप किसी इंसान से सच्चा प्रेम करते हो, सालों साल का प्रेम है, वो ब्लैकमेल करे कि उससे शादी तो हो ही नहीं सकती, आप उस इंसान के बिना जीवन को नहीं देख पा रहे, और वो इंसान सही भी है, सालों से जानते हो, तो आपको अपने मैं को कुचलना नहीं है। आपका टोटल पैशन, टोटल इंटरेस्ट एक करियर की तरफ है, बचपन से उसी का सपना देखते आए हो, और माता पिता दबा रहे नहीं तुझे ये करना पड़ेगा क्योंकि मेरा सपना ये था, मैं ये चाहता हूं तेरे लिए, तो आपको अपने मैं की रक्षा करनी है, नहीं सुनना। लेकिन हमेशा माता पिता के साथ खड़े रहो, उनकी इमरजेंसीज में उनको कभी अकेले नहीं पड़ने देना, उनको हमेशा बहुत इज्जत, बहुत सम्मान देना है। वो आग्रह भी नहीं कर रहे, वो मान भी नहीं पा रहे आपकी किसी चीज को, तो समय दो, तुरंत मत भागो, तुरंत मत मना करो, उनको समय दो समझने के लिए। समय देने के बाद भी नहीं मान रहे तो अलग बात है। और कोई काम उनके खिलाफ भी कर लिया, उनकी मर्जी से नहीं भी किया, वो नाराज भी हैं, तो भी वो आपके माता पिता ही रहेंगे, तो भी आपको उनका सम्मान करना है, उनके लिए खड़े रहना, मान जाएँगे अपने आप धीरे धीरे। बहुत इंपॉर्टेंट बात है, बाहरी दुनिया के सामने अपने माता पिता को हमेशा बहुत सम्मान दो, उससे आप ही का सम्मान बढ़ेगा। जैसे आप अपने प्रेमी या प्रेमिका के साथ बैठे हो, तभी आपकी मां का फोन आता है। अब ज्यादातर लोग क्या करेंगे, बाद में बात कर लूँगा यार, छोड़ना। तुरंत अपनी मां का फोन उठाओ। मैं अपनी मां का सम्मान करता हूँ, उनकी बात मेरे लिए जरूरी है, कोई जरूरी बात ना हो तुरंत उठाओ फोन। आपके लवर को भी पता चलेगा कि आपके लिए रिश्तों की अहमियत है, रिश्तों का आप सम्मान करते हो। और अगर वो इंसान ये चाहता है कि आप रिश्तों का सम्मान ना करो, तो वो कभी भी आपका सम्मान नहीं करेगा। ऐसे इंसान से दूर हो जाओ। दोस्तों, माता पिता के शब्दों के आगे तुरंत ही अपने अहंकार को मत लाया करो। माता पिता बुरी बातें भी बोल जाते हैं, क्रिटिसाइज भी करते हैं, गलत भी बोलते हैं, कोई बात नहीं, ध्यान से सुनो कि वो क्या कहना चाह रहे हैं, फिर अपना जवाब दो कि आप क्या करना चाहते हो और क्यों आप सही हो, क्यों वो फैसला आपके लिए सही है। तो आपके दो काम हैं, एक तो उनके दिमाग में, उनकी बुद्धि में आपका जो फैसला है, आप जीवन में क्या करना चाहते हो, बिल्कुल क्लियरली पहुँचना चाहिए, स्पष्ट रूप से पहुँचना चाहिए, बिना दोगला बने, बिना लारे रप्पे के, बिना बातों को घुमाए कि ये तो यही करना चाहता है, और सम्मान के साथ पहुँचना चाहिए। उनको एहसास होना चाहिए कि ये मेरे खिलाफ भी जा सकता है, पर मेरा सम्मान करना नहीं छोड़ेगा। दोस्तों, एक इंसान के लिए इससे बड़ी कोई सफलता नहीं हो सकती कि जिस पेड़ ने उस नन्हे से बीज को छांव दी, फल दिए, बढ़ाया, उसकी आज मैं रक्षा कर रहा हूँ। उसकी खुशियों का कारण आज मैं हूँ। आज मैं इतना मज़बूत बन गया हूँ कि उसका सम्मान मुझसे जुड़ा है। तो जो बच्चे अपने माता पिता के साथ खड़े रहते हैं माता पिता की सेवा करते हैं, उनके काम आते हैं, उनको अकेला नहीं पड़ने देते, वो इस दुनिया के सबसे बड़े विजेता है। इससे बड़ी कोई सक्सेस नहीं हो सकती। करोड़ों रुपए की दौलत अलग और माता पिता की सेवा करने वाला पुत्र या पुत्री अलग। मैं तो ऐसा ही मानता हूँ और हमेशा मानता रहूँगा। जो अपने माता पिता की रक्षा करता है, सेवा करता है, उसका आत्मसम्मान हमेशा ऊँचा होता है। क्योंकि उसका मन पड़ रहा है कि जिसने मेरी सालों साल रक्षा करी, आज मैं उसकी रक्षा कर रहा हूँ, मैं इतना काबिल हूँ, उसके साथ खड़े होने के काबिल हूँ, उसकी इच्छाएँ पूरी करने के काबिल हूँ। साथ ही साथ ये भी कहूँगा, आपको अपने मैं की, अपनी आइडेंटिटी की भी रक्षा करनी है। कई बार माता पिता इमेच्योर बातें करते हैं, नेगेटिव बातें करते हैं, बहुत गंदी बातें भी करते हैं। हो सकता है आपको नीचा ही दिखा दें, ऐसे ताने मारे कि आपका खुद पर से विश्वास उठ जाए। तो उस समय के लिए बात कह रहा हूँ, अपने मैं की रक्षा आप ही को करनी है, क्योंकि माता पिता है तो आम इंसान ही। आम इंसान की जो बायसेस होती हैं, जो सोच में कमियाँ होती हैं, व्यवहार में, स्वभाव में कमियाँ होती हैं, वो सब उनमें मौजूद है। और कई बार माता पिता टॉक्सिक हो जाते हैं, कई माता पिता टॉक्सिक होते हैं, इस बात को हमें अपनाना पड़ेगा। गलत होते हैं माता पिता, बच्चे का बुरा भी कर देते हैं। कई बार माता पिता बच्चे को सुसाइड करने पर भी मजबूर कर देते हैं, बच्चे की जान भी ले लेते हैं। ऐसा होता है इस दुनिया में, कम होता है पर होता है। तो इस चीज को इग्नोर नहीं करना चाहिए, माता पिता को भगवान नहीं समझना कि वो आपकी बलि ले ले तो बलि दे दो। दोस्तों, माता पिता भी आम इंसान है, उनके अंदर भी अपने जीवन की फ्रस्ट्रेशन है, एक तरह की सोच चलती आ रही है, एक गुस्सा भरा हुआ है जो करना चाहते थे ना करने का, कुछ एक्सपेक्टेशंस हैं जो वो आपसे रख के चल रहे हैं जो गलत है। तो उनकी नकारात्मकता को अपने दिल पे आपको नहीं लेना, उनकी वजह से खुद को जज नहीं करना, खुद को नीचा नहीं समझना, अपने कर्मों को नहीं रोकना। अगर माता पिता टॉक्सिक हो ही गए तो एहसास करो कि माता पिता टॉक्सिक हो गए हैं, अब मुझे उनके शब्दों को दिल पर नहीं लेना, अपनी राह बनानी है, उनके शब्दों की कीमत को कम कर देना है। अब वो मेरे जीवन में सिर्फ बाधा बन रहे हैं, मैं सब कुछ कर सकता हूं, मैं पूरा काबिल हूं। इसे ही कहते हैं मजबूत व्यक्तित्व, स्ट्रांग आइडेंटिटी। माता पिता को नीचा दिखाना, उनसे लड़ना, उन पर ध्यान ना देना स्ट्रांग आइडेंटिटी नहीं होती, मजबूत व्यक्तित्व नहीं होता। किसी के भी टॉक्सिक शब्दों को, गलत व्यवहार को अपने दिल पर ना लेना, उस इंसान की कीमत को कम कर देना उन शब्दों के लिए और अपनी राह पर आगे बढ़ते रहना, यह है स्ट्रांग पर्सनैलिटी दोस्तों। खुद पे भरोसा रखना, जब कोई भी आप पे भरोसा नहीं रख पा रहा, आपके माता पिता भी आप पे भरोसा नहीं कर रहे, यह है स्ट्रांग आइडेंटिटी दोस्तों। यह है बड़े सपनों की पहचान।
यह है भविष्य की बड़ी सफलता की पहचान। बदला लेना, लड़ाई करना, गाली देना, यह मजबूती की पहचान नहीं है। अपने साथ खड़े रहना, खुद को पहचानना, खुद को मजबूत रखना, आगे बढ़ते रहना, यह है मजबूती की पहचान। माता पिता से कभी भी बदले का भाव मत रखो, चाहे उन्होंने आपके साथ बुरा भी किया हो, क्योंकि बदले का भाव एक इंसान को खुद खाता है, हमेशा खाता रहता है। आप जीवन में आगे नहीं बढ़ पाते, कोई बड़ा काम नहीं कर पाते। और अगर बदले का भाव रखोगे तो उनके अनगिनत जो एहसान है आप पर, उनको चुकाने का भाव भी पैदा हो जाएगा, वो और परेशान करेगा आपको। तो जो भी उन्होंने किया गलत किया, माफ करो। दूर रहना जरूरी है तो दूर रहो, पर माफ करो। दोस्तों, जीवन में हमेशा डिसाइसिव रहो, बहुत पर्टिकुलर रहो, सोच समझ के जीवन के फैसले लो, जीवन का एक विजन बनाओ और अपने माता पिता तक अपने इस विजन को, अपनी इस सोच को, अपने इन फैसलों को बहुत प्रेम से पहुंचाओ, पर क्लियरली पहुंचाओ। और उनको यह भी जताओ, ये भी बताओ कि वो फैसला आपके लिए कितना जरूरी है, आपके जीवन के लिए सबसे जरूरी है। और कारण भी बताओ कि क्यों जरूरी है। फिर उनकी बातें भी सुनो, वो क्या कहना चाहते हैं, वो क्यों डिसएग्री कर रहे हैं, उनके कारण क्या है। फिर उनके कारणों का जवाब भी दो, बहुत सोच समझ के जवाब दो या खुद को सही करो। उसके बाद बहस नहीं करनी। यह नहीं कि माता पिता को सीधे साइड में खड़ा कर दिया, मैंने फैसला लिया है, आप मुझे प्रश्न नहीं कर सकते, यू कांट क्वेश्चन मी, आप होते कौन, अब मैं बड़ा हो गया हूं। यह हरकत नहीं करनी, ये एटीट्यूड नहीं रखना। ये नीचे लोगों का एटीट्यूड है, ऊंचे लोगों का नहीं। अगर सब कुछ समझाने के बाद भी वो आपके फैसलों को नहीं अपना पा रहे और आपको एहसास है कि मैं सही हूं, तब अपना फैसला अपने दम पर लो, उनके खिलाफ जाकर लो, पर इज्जत से। दोस्तों, ध्यान रखना कि ये जीवन हमें हर मोड़ पर अंधा कर देता है। आकर्षण के इतने मैटर्स होते हैं, इतने विषय होते हैं जो हमारी इंद्रियों को इतना आकर्षित कर देते हैं कि हम दुनिया की तरफ से, समझदारी की तरफ से, बुद्धि की तरफ से, अपने भविष्य की तरफ से अंधे हो जाते हैं। और हमारे माता पिता हमारी आंखें खोलने का काम करते हैं, हमारे अंधेपन को दूर करने का काम करते हैं। और जो ऐसा काम करेगा वो हमेशा बुरा लगेगा। उनके अंदर वो मैच्योरिटी है, जीवन की वो समझ है, वो उस उम्र से आगे जा चुके हैं, इसलिए उस उम्र का एहसास है कि उसमें क्या सही है क्या गलत है, इसलिए वो हमें समझा पा रहे हैं। तो बजाय भविष्य में कुछ साल आगे जाकर एहसास करने की मेरे माता पिता सही थे, मैं गलत था, मैंने नुकसान कर लिया, आज ही उनकी बातों को ध्यान से समझ से सुनो, उनकी समझदारी को समझो, वो बहुत बार आपकी रक्षा कर लेंगे। आज कोई इंसान बहुत ही सुंदर लगा, पर माता पिता ने बताया कि इसका व्यवहार, इसका स्वभाव तो खराब है, ये तेरे माता पिता की इज्जत नहीं कर रहा, तेरी इज्जत नहीं कर रहा, आगे क्या होगा? पर आप तो उसके आकर्षण में पागल हो गए, कुछ देख ही नहीं पा रहे। तो अगर माता पिता की सुनोगे, उन पर विश्वास रखोगे, तो समझ में आएगा कि ये इंसान कितना गलत है मेरे लिए। आज चंद दोस्त बहुत अच्छे लग रहे हैं, मजे कराते हैं, सिगरेट भी मिलती है, शराब भी मिलती है, खूब हंसी ठिठोले भी होते हैं, अच्छे तो लगेंगे ही ना, इस टेंशन भरे जीवन में खुशी लेकर आ रहे हैं। पर माता पिता समझा रहे हैं कि बेटा ये खराब आदतें डाल रहे हैं तेरे अंदर, तू कभी कर्म नहीं कर पाएगा, इन नशों की लत पड़ जाएगी, बीमार पड़ जाएगा, बुद्धि कमजोर हो जाएगी। तो अगर माता पिता को सुनने की आदत है, उन पर भरोसा है, तो ये बात कहीं ना कहीं दिमाग में घुसेगी कि वो मैच्योर है, उन्होंने जीवन को देखा है, कुछ सही कह रहे होंगे। दोस्तों, जब माता पिता के जीवन का अंधियारा आ जाता है, शाम आ जाती है, रंग कम होने शुरू हो जाते हैं, सूर्य ढलना शुरू हो जाता है, तो उनका सारा ध्यान, जितनी भी रोशनी बची है, वो सिर्फ आप पर पहुंच जाती है। उन्हें आप ही नजर आते हो, लेकिन आपका जीवन तो उस समय सुबह में होता है, दोपहर में होता है, रोशनी ही रोशनी है, चारों तरफ विषय ही विषय देखने के लिए, आनंद लेने के लिए। उनके पास सिर्फ आप हो या एक दो कारण और हैं, और आपके पास पूरी दुनिया है, एक्साइटमेंट है, फैसिनेशन है। तो बजाय अपनी सिचुएशन में फंसने के, सारा ध्यान अपनी तरफ देने के कि मैं कैसे आनंद लूं, ये पूरी दुनिया मेरी है, उन पर भी ध्यान दो जिनका सारा ध्यान आप पर है। उनकी भी भावनाओं को समझो, कल को वो भावनाएं आपको भी देखनी है। जब हम बड़े होने लगते हैं ना, तो हमारे मन में तीव्र इच्छा पैदा होती है कि लोग हमें अपनाएं, लोग हमें प्रेम करें, लोग हमें पूछे, हमारे दोस्त बने। हर इंसान में ये इच्छा होती है। उसी से हमें ताकत का, सफलता का, पावर का एहसास होता है। और ये जो प्रोसेस है ना, इस प्रोसेस में हम क्या गलती करते हैं, जो लोग हमें शुरू से ही बहुत प्रेम करते आ रहे हैं, हम उनसे चिढ़ने लगते हैं। तेरा प्रेम नहीं चाहिए, तुम्हारा प्रेम बेकार है, नया चाहिए, औरों का प्रेम चाहिए, वो कितना ही सुपरफिशियल हो, नकली हो, पर उनका प्रेम चाहिए। ये पता है, बात ऐसी हो गई कि आपके पास सोने से भरे दो मटके पड़े हुए हैं, वो सोना पुराना हो गया थोड़ा सा, उनको फेंक दिया और बिल्कुल नए चांदी से बने सिक्कों के आपको पॉट मिल रहे हैं, घड़े मिल रहे हैं, उनको अपना लिया। क्या चांदी सोना बन पाएगी कभी? चांदी कितनी ही नहीं हो, सोना कितना ही पुराना हो, वो चांदी है, वो सोना है। मैं ये नहीं कहता चांदी की कामना मत करो, लेकिन सोने को संभाल कर रखो, उनके प्रेम की इज्जत करो, वो आपको पूछ रहे हैं उस बात की इज्जत करो। बहुत सालों बाद जाके एहसास होगा कि वही सही पूछने वाले थे, बाकी सब मतलब ही थे। लेकिन अब वो चले गए, अब तो बहुत देर होगी, अब मैं कुछ कर नहीं सकता, सिर्फ एहसास कर सकता हूं, रो सकता हूं। तो आज ही इस बात का एहसास करके रखो दोस्तों, इससे आप आंतरिक तौर पर मजबूत भी बनोगे, लोगों के आगे लेटोगे नहीं। मन में हमेशा रहेगा माता पिता तो प्रेम करते ही हैं, और कोई कर रहा है तो वो बोनस है, उसकी मुझे आवश्यकता नहीं है। दोस्तों, जब माता पिता का थोड़ा सा बुढ़ापा आता है, एक जवानी की एज से वो बाहर निकल जाते हैं। जो एक भाव होता है ना जवानी में कि पूरी दुनिया मेरी है, पूरी दुनिया पर मैं राज कर सकता हूं, जब वो भाव स्वाभाविक रूप से ढल जाते हैं, तब हर इंसान थोड़ा सा इनसिक्योर हो जाता है। उन्हें थोड़ा बहुत सपोर्ट चाहिए होता है, थोड़ा बहुत सहारा चाहिए होता है, थोड़ा बहुत प्रेम चाहिए होता है। उन्हें यह एहसास चाहिए होता है कि कोई मेरे लिए खड़ा है। तो माता पिता हमेशा आपके छोटे से छोटी चीजों को वैल्यू देंगे। कुछ बहुत छोटा सा उनके लिए कर लिया, बर्थडे पर केक ले आया कि घुमाने ले गए, उन चीजों को वैल्यू करेंगे, उनकी कीमत को समझेंगे। महीनों तक याद रहेगा कि मेरा बच्चा मेरे लिए वो करके गया था। औरों के लिए वो चीज करोगे अगले दिन भूल जाएँगे। माता पिता महीनों तक, सालों तक याद रखेंगे। सिर्फ यही ख्याल कि मेरा बच्चा मेरे साथ खड़ा है, उनको मजबूती दे सकता है दोस्तों। चाहे इसके लिए आपको कुछ भी नहीं करना हो, सिर्फ दो शब्द प्यार के बोलने हो, आधा घंटा दिन में उनके साथ बैठना हो। कितनी मामूली चीजें आपको करनी है उनको सुख का एहसास देने के लिए, उनको सिक्योर करने के लिए, जिन्होंने पूरी उम्र आपको पाल पोस के बड़ा किया है। दोस्तों, अपने पेरेंट्स को, अपने माता पिता को अपना पंचिंग बैग मत बनाओ। आपको पता है वो मुझसे प्रेम करते हैं, करते रहेंगे, नाराज हो जाएँगे तो भी अपने आप मान जाएँगे, तो दुनिया भर की फ्रस्ट्रेशन उन्हीं पे उतार देता हूँ। उनसे बदतमीजी कर लेता हूँ, उनको इग्नोर कर देता हूँ। मैं घर आया हूँ, वो पूछ रहे हैं कैसे हो, तो बिना जवाब दिए गुस्से में चले जाता हूँ। मेरा अहंकार शायद शांत हो जाए। गलत है ये। अपने माता पिता को अपनी ताकत बनाओ, उनकी ताकत बनाओ, उनके प्रेम का एहसास करो, उसको बल दो, उनकी सहूलियत का एहसास करो कि वो है, कम से कम मेरी परवाह तो कर रहे हैं। दोस्तों, एक बहुत जरूरी बात है, मानसिक तौर पर जब हम बड़े हो जाते हैं ना, पूरे जीवन हमें भी आदत होती है, बच्चों को आदत होती है कि माता पिता मेरा कर रहे हैं, मुझे प्रोटेक्शन दे रहे हैं, मेरी सेवा कर रहे हैं, मेरी इच्छाएँ पूरी कर रहे हैं। तो जब हम बड़े भी हो जाते हैं ना, वो फीलिंग हमारे अंदर जिंदा रहती है कि माता पिता मेरा करें, पर अब तो हम जवान हो गए, हमें करना है, खुद को संभालना है, उनको भी संभालना है, और वो बुजुर्ग हो गए, उनकी रिटायरमेंट की उम्र आ गई, अब वो इतना नहीं कर सकते हमारे लिए। तो हम उस बात को एक्सेप्ट नहीं कर पाते। हम उनसे उतनी ही उम्मीदें लगाकर बैठते हैं कि मेरे लिए उतना ही खड़े रहे, मेरी उतनी ही सेवा करें, मेरे लिए उतना ही करें। ना तो उनमें अब वो ताकत रही, ना वो संसाधन रहे, कैसे करेंगे? इसलिए हम उनसे चिढ़ने लगते हैं। यार आज परेशानी का समय आया, कुछ पैसों की जरूरत थी, माता पिता ही नहीं दे पाए। ऐसे प्रेम का क्या फायदा जो मेरी रक्षा ही ना कर पाए बाहर वालों से। और इस फ्रस्ट्रेशन की वजह से, इस नकली सोच की वजह से अपने माता पिता की बेइज्जती करते हैं, उनसे चिढ़ने लगते हैं, उनको कम आंकने लगते हैं, उनसे दूर हो जाते हैं। दोस्तों, जीवन एक चक्र है। आज जहाँ माता पिता खड़े हैं, कल आप भी वहीं खड़े होगे। आपके भी संसाधन कमजोर हो गए होंगे, आप में भी बल नहीं रहा होगा, आपके साथ भी ऐसा ही व्यवहार होगा। कल जब आप कमजोर थे, आप नन्हे थे, आपके बस की कुछ नहीं था, वो आपके साथ खड़े रहे, आज आप उनके साथ खड़े रहो। उन्होंने आपकी पूरे जीवन के लिए जिम्मेदारी नहीं उठाई, प्रेम ज़रूर करते हैं पूरे जीवन पर, ज़िम्मेदारी उतने समय तक के लिए उठाई थी जब तक आप इंडिपेंडेंट नहीं बन जाते, अपना गुजारा चलाने के लायक नहीं बन जाते। अब आपका समय आया है उनकी ज़िम्मेदारी निभाने का। ध्यान रखना, चाहे आपका बच्चा हो, पति पत्नी हो, दोस्त हो, यार हो, कोई भी हो, अपने माता पिता का उनके सामने सम्मान नहीं कर पा रहे तो वो इंसान मानसिक तौर पर कभी भी आपका सम्मान नहीं कर पाएगा। उसके मन में ये बात बैठ जाएगी कि ये इंसान सम्मान के लायक नहीं, अपने माता पिता का सम्मान नहीं कर रहा। चाहे कोई भी इंसान खुद अपने माता पिता का इतना सम्मान ना कर रहा हो, पर अगर आप उसके सामने नहीं कर रहे तो आपकी पर्सनैलिटी ज़रूर नीची हो जाएगी। वो आपको ज़रूर जज कर रहा है। और आपके बच्चे आपसे यही व्यवहार सीख रहे हैं। कितना ही उन्हें अच्छा ज्ञान दे दो, पर अपने माता पिता से बदतमीजी कर रहे हैं, वो वही सीख रहे हैं। उसको नॉर्मलाइज कर रहे हैं कि माता पिता से बदतमीजी की जा सकती है, वो कमज़ोर हो गए हैं। अब वो उतना नहीं कर पा रहे तो बदतमीजी करो, झाड़ो उनको, फ्रस्ट्रेशन उतारो उन पर। और दोस्तों माता पिता के लिए भी एक ज़रूरी बात है, जब आपका बच्चा बड़ा हो गया, एडल्ट बन गया, तो आपको इस बात का एहसास करना होगा कि यहां पे एज गैप डजंट मैटर, कि आपकी और उनकी उम्र में कितना फ़र्क है, अब वो इतना मैटर नहीं करता, आप दोनों एडल्ट हो, वो बच्चा भी अब एडल्ट बन गया है, बड़ा बन गया है। आप पहले की तरह उन पे कंट्रोल नहीं रख सकते, उन पे हक नहीं जमा सकते। तो जो एडल्टहुड होता है वो एज गैप की पावर को कम कर देता है। बड़े बड़े होते हैं, जीवन भर आप उस इंसान को बच्चा नहीं समझ सकते। तो अब जब वो बड़े हो गए हैं तो वो ना आपसे डरेंगे, ना आप उन पे अथॉरिटी एक्सरसाइज कर सकते, अपने हिसाब से चला सकते, ना उनको कंट्रोल कर सकते। इन सब चीजों को जाने देना होगा और एक दोस्ती का रिश्ता बनाना होगा। सम्मान का रिश्ता भी रहेगा, पर एक दोस्ती का रिश्ता नर्चर करना होगा। इतनी मैच्योरिटी माता पिता में होनी चाहिए। तो अपने बच्चों से अगर वो बड़े हो रहे हैं, अपने क्रूशियल मैटर्स भी डिस्कस करो, उनसे एडवाइस लो, उनकी बातों को कीमत दो, उन्हें अपने बड़े फैसलों में हिस्सेदार बनाओ, बाहर वालों के सामने दिखाओ कि वो जरूरी है, वो अच्छे हैं, वो समझदार हैं। मूर्ख मत दिखाओ, उन पे भरोसा दिखाओ। वो गलती कर रहे हैं तो उनको कोसना नहीं है, उनको अपलिफ्ट करना है, मोटिवेट करना है, उनके साथ खड़े रहना है और उनको आगे बढ़ने में प्रेरित करना है, ताने नहीं मारने। और सबसे जरूरी है कि आपके फैसलों को वो नहीं मान पा रहे या उनकी सोच अलग है, उस बात का सम्मान करना कि वो भी एक इंडिविजुअल है, अब बड़ा हो चुका है, अपने हिसाब से फैसले लेगा। उस बात को दिल पर, ईगो पर ना लेना। और साथ ही कहूंगा, कभी भी अपने फेल्ड एस्पिरेशंस, अपने टूटे हुए सपने अपने बच्चों पर मत थोपो कि मैं ये नहीं कर पाया तो मेरा बच्चा ये कर ले। सबसे गलत आदत यही है दोस्तों। उनको खुला छोड़ दो, उनका अपना जीवन है, अपने फैसले हैं, अपनी सोच है, उस हिसाब से जीने दो। Thank you and all the best.